नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Babloo वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम क्या देखने वाले हैं, आज हम देखने वाले हैं BA 1st semester वालों के लिए एजुकेशन मतलब शिक्षा शास्त्र का ये MCQ क्वेश्चन का पार्ट नंबर कौन सा हो जाता है। फर्स्ट आपने देख लिया होगा, तो पार्ट नंबर हो जाता है सेकंड। कौन सा पार्ट नंबर सेकंड है, जिसमें क्या देखेंगे 5 से लेकर 8 तक यूनिट के क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके यहीं से क्वेश्चन बनेंगे 100%। तो आपको क्या है, बस इतने ही क्वेश्चन कवर कर लेना है और जो पीडीएफ आपको दे रखी है, ठीक है, उसको कवर कर लेना है अलग से। तो यह आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहीं पर आपको क्या है, यहीं से आपको 85% देखने को मिलेंगे और बाकी आप अगर आपने और जो पीडीएफ हमने दे रखी है नीचे डिस्क्रिप्शन में, अगर वो ले लेते हैं तो आपका बिल्कुल 100% स्कोर हो जाएगा, ठीक है। यहीं से क्वेश्चन 100% देखने को मिलते हैं, ठीक है। 85% तो इन्हीं दो वीडियो में आपका सारा की सब फारा फंस जाएगा, ठीक है। 85% 100% के साथ कह रहा हूं, 85% यहां पर देखने को मिलने वाला है। तो बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर और यूनिट नंबर 5 की ओर, ठीक है। तो फ्रेंड्स फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है भाई, यूनिट नंबर 5 है ना, unit number 5 part number second. तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, आपका आंसर देगा भारत के आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता था कौन था, आपको बताना है ना। जन्मदाता था, भारत के आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता कौन था? Lord Macaulay, Lord Minto, Lord Lord Grant या फिर हो जाता है वॉरेन हेस्टिंग। तो क्या हो जाएगा भाई, आधुनिक शिक्षा के जन्मदाता कौन थे? तो वह हो जाते हैं चार्ल्स ग्रांट। कौन हो जाएंगे? चार्ल्स ग्रांट हो जाएंगे। किसकी पूछ रखा है? भारत में दे रखा है, भारत में। तो यहां पर लॉर्ड मैकाले भी नहीं होगा, लॉर्ड मिंटो भी नहीं होगा, ना होगा वॉरेन हेस्टिंग। कौन हो जाएगा? चार्ल्स ग्रांट हो जाएगा। याद कैसे करेंगे, यहां पर ग्रांट को कर देना ग्राउंड, और और हमारे स्कूल में क्या होता है भाई, ग्राउंड होता है ना, बिल्कुल आराम से याद कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है पूर्व प्राथमिक शिक्षा के जनक कौन थे? पूर्व प्राथमिक शिक्षा के जनक कौन थे? दो ऑप्शन है, दोनों में से एक आंसर है, महात्मा गांधी या फिर ब्रोफेल या फिर सॉरी या फिर फ्रॉबेल। तो राइट आंसर क्या होगा? पूर्व प्राथमिक शिक्षा की बात हो रही, पूर्व प्राथमिक शिक्षा के जनक कौन थे? तो वो हो जाते हैं कौन? फ्राबेल जी। कौन हो जाते हैं? फ्राबेल जी। कैसे याद करेंगे, यहां पर भारत की बात हो रही थी, भारत के आधुनिक शिक्षा के अंदर कौन है? तो वो हो जाता है चार्ल्स ग्राउंड जी, ठीक है। यहां पर ग्राउंड हमने देखा। अब देखेंगे यहां पर पूर्व, तो पा के वर्ग में कौन सा आता है? पा के बाद फा आता है, बिल्कुल सही। तो फा देखने को यहां मिल जाएगा। और प्राथमिक शिक्षा की बात हो रही, शिक्षा मतलब क्या होता है? कॉलेज। और कॉलेज में क्या बसती है भाई? बेल बसती है ना। कॉलेज में क्या बसती है? बेल, मतलब घंटी। तो बिल्कुल याद हो जाएगा, पूर्व को पा को कर देना फा और प्राथमिक शिक्षा को कर लेना कि शिक्षा में क्या बसती है भाई, स्कूल में बसती है, कॉलेज में बसती है बेल, ठीक है। तो इस प्रकार से याद हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 3 कह रहा है कि किंडरगार्टन जो है, किंडरगार्टन स्कूल का संबंध किस शिक्षा से है, आपको बनाना है, ठीक है। पूर्व प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, शिक्षक शिक्षा या फिर प्रौढ़ शिक्षा। तो राइट आंसर भी अपना क्या रहने वाला है?
देखो किंडरगार्टन क्या है, किंडरगार्टन स्कूल का संबंध किस शिक्षा से हो जाएगा? तो ये पूर्व प्राथमिक शिक्षा से हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किटर किंडरगार्टन पद्धति का आविष्कारक तथा जन्मदाता कौन है? हर्बर्ट, ब्रोफेल, डॉक्टर मॉन्टेसरी या फिर हो जाता है तुम्हारा पेस्टालॉजी। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो किंडरगार्टन पद्धति के आविष्कार तथा जन्मदाता कौन आते हैं? ये अपने हो जाते हैं फ्राउबेल जी। कौन हो जाएंगे? फ्राउबेल जी हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्राबेल का जन्म कहाँ हुआ था? अमेरिका, इटली, जर्मनी या फिर मिस्र? तो फ्रॉबेल जो हो जाते हैं उनका जन्म कहाँ हुआ था भाई? जर्मनी में हुआ था। कहाँ हुआ था? जर्मनी में हुआ था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्रॉबेल, अच्छा बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं तो याद भी कर सकते हैं, याद भी कर सकते हैं। यहाँ देखा है बेल माने घंटी देखी थी हमने, और बेल को कर देना क्या चीज, बेल खाने वाली चीज होती है ना, बिल्कुल सही, बेल खाने की भी होती है, आपको जानते हो। तो बेल को आप जो मनी है ना, यहाँ पर जर्म काट देगा, सिर्फ मनी, सिर्फ मनी निकाल लीजिएगा यहाँ पर। तो मनी से क्या लेते हैं भाई, बेल लेते हैं खाने के लिए। तो इस प्रकार से याद हो जाएगा, ठीक है, जर्मनी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किंडरगार्टन जो है वो किस भाषा का शब्द है? किंडरगार्टन जो है वह किस भाषा का शब्द है आपको बताना है, फ्रेंच, रूसी, जर्मन या फिर जापानी। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल, तो जो किंडरगार्टन हो जाएगा वो किससे है? जर्मन से है। किससे है? जब देखो जर्मनी का है तो जर्मन से संबंध हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किंडरगार्टन प्रणाली है कैसी है? स्वकेंद्रित, बाल केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, खेल केंद्रित। तो यहां पर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखो यहां लिखा है किंडरगार्टन प्रणाली है कैसी है? यह स्वकेंद्रित प्रणाली है। कैसी? स्वकेंद्रित प्रणाली है, मतलब स्वयं के द्वारा बनाई गई एक प्रणाली हो जाती है, तो स्वकेंद्रित प्रणाली हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किंडरगार्टन प्रणाली में सर्वाधिक महत्व दिया जाता है, किसका महत्व दिया जाता है आपको बताना है। पढ़ने और लिखने को, व्यायाम को, खेल और मनोरंजन को, या फिर हस्तशिल्प को। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? किंडरगार्टन प्रणाली में सर्वप्रथम सर्वाधिक महत्व दिया जाता है, किसका दिया जाता है भाई? खेल और मनोरंजन को दिया जाता है, ठीक है, खेल और मनोरंजन को इसमें दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किंडरगार्टन पद्धति में महत्व किसका है? खेल और मनोरंजन का। नेक्स्ट बढ़ते हैं, देखा है मॉन्टेसरी पद्धति का आविष्कारक किया। मॉन्टेसरी पद्धति का आविष्कार किया था, किसने किया था आपको बताना है, जॉन ड्यूवी ने या फिर किलपैट्रिक ने, डॉक्टर मॉन्टेसरी ने या फिर फ्रॉबेल ने। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल, तो कह रहा है तुम्हारा मॉन्टेसरी पद्धति का आविष्कार किसने किया था? डॉक्टर मॉन्टेसरी ने ही किया था, तो नाम में ही छुपा हुआ है डॉक्टर मॉन्टेसरी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉन्टेसरी विद्यालय में कितने वर्ष के बालक शिक्षा ग्रहण करते हैं? जो मॉन्टेसरी विद्यालय होता है उसमें बताना है कि जो बालक होते हैं वो कितने वर्ष के बालक शिक्षा ग्रहण करते हैं। आंसर दीजिएगा फटाफट, क्या रहने वाला है? दो से छह वर्ष, एक से पांच वर्ष, तीन से सात वर्ष, चार से आठ वर्ष। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई?
तीन से सात वर्ष के ग्रहण करते हैं। कितने? तीन से सात वर्ष के जो बच्चे होते हैं मॉन्टेसरी विद्यालय में शिक्षा ग्रहण करते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉन्टेसरी पद्धति में three R S, three R S का अर्थ क्या है? थ्री आर एस का अर्थ क्या है आपको बताना है। तो इसका जो हो जाता है लिखना, पढ़ना, गणित का ज्ञान करना। देखो लिखना तो होगा ही, पढ़ना भी हो जाएगा, और बाद में क्या रह जाता है भाई, क्योंकि थ्री दे रखा है, थ्री क्या है, गणित, गणित की भाषा है, तो गणित का ज्ञान करना। तो इस प्रकार से याद कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है डाल्टन पद्धति का आविष्कारक किया। डाल्टन पद्धति का आविष्कार किसने किया था, यहां पर आपको बताना है, ठीक है। पहला दे रखा है डॉक्टर मेरिया मॉन्टेसरी फ्रॉबेल ने, या फिर कू हेलेन पार्क पार्क हर्स्ट ने, या दे रखा है तुम्हारा जॉन ड्यूबी ने। तो राइट आंसर अपना कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डाल्टन पद्धति का आविष्कार किसने किया था, ये किया था अपने कौन, कू हेलेन, कौन, कू हेलेन पार्क हर्स्ट ने, कू हेलेन पार्क हर्स्ट ने किया था डाल्टन पद्धति का आविष्कार, ठीक है। तो कैसे याद करें, यहां पर बात कर रहा है हेलेन, बिल्कुल सही, तो याद हो जाएगा। देखो यहां पर डॉल्टन की बात कर रहा है, डॉल्टन मतलब बहुत टनों का भार है, भार कैसा है भाई, भार बहुत बड़ा है। इसे हेलेन, यहां देखो हेलेन मतलब हिलाना भी मुश्किल होगा, है ना। तो इस प्रकार से याद कर सकते हो कि हेलेन मतलब हिलाना मुश्किल है, किसको, जो डाल्टन पद्धति है, मतलब टनों की जो पद्धति है उसे हिलाना मुश्किल होगा। तो याद रहेगा कू हेलेन पार्क हर्स्ट ने, ठीक है, डाल्टन पद्धति का आविष्कार किया था। ट्रिक के अनुसार याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, डाल्टन पद्धति किस सन में प्रारंभ हुई थी? तो इसका आंसर देना है 1919, 1819, 1929 या फिर 1820। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल फटाफट कमेंट कीजिएगा भाई। तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा डाल्टन पद्धति किस सन में प्रारंभ हुई थी, तो ये 1919 जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, उस समय ये पद्धति प्रारंभ हुई थी, ठीक है। डाल्टन पद्धति कब हुई थी? डाल्टन, आपको टन देखो ना देखने को मिला ना टन, तो इस प्रकार से आप निकाल लेना टन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टन मतलब नौ, टन ना आ रहा है ना लास्ट में, तो नौ लास्ट में होगा, ठीक है। इस प्रकार से याद कर लेना इसे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां रखा है डाल्टन योजना, डाल्टन योजना पद्धति का प्रयोग किस आयु के बालक के लिए किया जाता है? तो यहां पर आंसर देना है कौन सा हो जाएगा, कितने वर्ष के बालक के लिए किया जाता है डाल्टन योजना या फिर पद्धति का प्रयोग? देखो डाल्टन योजना या पद्धति का प्रयोग किस आयु के बालकों के लिए किया जाता है? तीन वर्ष से अधिक, छह वर्ष से अधिक, नौ वर्ष से अधिक या फिर बारह वर्ष से अधिक। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल, तो जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा नौ वर्ष से अधिक। क्या हो जाएगा? नौ वर्ष से अधिक हो जाएगा। डाल्टन योजना पद्धति का प्रयोग किस आयु के बालकों के लिए किया जाता है? नौ वर्ष से अधिक आयु के बालकों के लिए किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, शिक्षा में योजना पद्धति दी है, शिक्षा में योजना पद्धति दी है, योजना पद्धति प्रोजेक्ट पद्धति का निर्माण किसने किया है आपको बताना है।
तो योजना पद्धति की बात कर रहा है, किसका? योजना पद्धति की बात कर रहा है इसने, मतलब या फिर प्रोजेक्ट पद्धति भी कह सकते हैं इसे, ठीक है। इसका निर्माण किसने किया है यह पूछ रखा है, प्लेटो ने, जॉन ड्यूवी ने, किलपैट्रिक ने या फिर रॉस ने। तो राइट आंसर क्या होगा यहां पर आपको देना है, बिल्कुल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा किलपैट्रिक हो जाएगा, क्या फिर किलपैट्रिक हो जाएगा। अब योजना पद्धति की किसी की योजना बनाई जा रही है, अब योजना किसकी बनाएंगे भाई? जो बहुत ही हार्ड काम होगा, है ना, हार्ड काम होगा, रिस्क काम होगा। अब रिस्क किसमें है भाई? भाई किल करने में है, किसी को किल करने में क्या है भाई? रिस्क है। तो याद हो जाएगा कि जो योजना पद्धति है वो किसने दी है भाई? प्रोजेक्ट पद्धति, वो हो जाती है किलपैट्रिक्स ने दी है, ठीक है। तो याद हो गया ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, देखा योजना पद्धति किस पद्धति का आधारित है? योजना पद्धति जो है वो किस सिद्धांत पर आधारित है या फिर पद्धति पर आधारित है, आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। देखकर लिखना, करके सीखना, खेल द्वारा सीखना या फिर स्वयं सीखना। तो योजना पद्धति की यहां पर बात हो रही है, बिल्कुल। देखो योजना पद्धति किस पद्धति पर आधारित है? योजना मतलब प्रोजेक्ट, और प्रोजेक्ट क्या करते हैं भाई? बनाया जाता है। प्रोजेक्ट बनाया, कोई भी बिल्डिंग बनाना है तो आप बनाओगे ना इस प्रकार से कि भी यहाँ पर तीन कमरे होंगे, यहाँ पर किचन, यहाँ पर बाथरूम, तो ये क्या बनाएंगे इस प्रकार से। पहले ही क्या करते हैं, प्रोजेक्ट बना लिया जाता है, पहले ही प्रोजेक्ट मतलब योजना बना ली जाती है, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, करके सीखना होता है, पहले किया जाता है उसके बाद इसको क्या है, तैयार किया जाता है, मतलब निर्माण किया जाता है। तो करके सीखना यहां पर राइट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा किलपैट्रिक क्या है, किलपैट्रिक किस शिक्षा शास्त्री के शिष्य थे? जो किलपैट्रिक थे वो किस शिक्षा शास्त्री के शिष्य थे, यहां पर आपको बताना है। John Dewey, William James, pro pro Richards या फिर हो जाता है प्लेटो। तो राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है, बिल्कुल देखिएगा यहां रखा है किलपैट्रिक, किलपैट्रिक किस शिक्षा शास्त्री के विषय थे? तो वो हो जाते हैं डॉक्टर रिचर्ड्स के। किसके? डॉक्टर रिचर्ड्स के हो जाते हैं, डॉक्टर रिचर्ड्स, डॉक्टर यूबी। रुकिएगा रुकिएगा, यहाँ पर गलत आंसर आते हुए, ठीक है, यहाँ पर गलत नहीं होगा, ये गलत होगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा गलत, ठीक है। राइट आंसर होगा, राइट आंसर होगा जॉन ड्यूबी। क्या हो जाएगा भाई? जॉन ड्यूबी यहां पर बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। किलपैट्रिक किस शिक्षा शास्त्री के शिष्य थे? तो जॉन ड्यूबी के, ठीक है। तो कैसे याद करेंगे, यहां पर देखो किल मतलब किसी को मारना, और यहां पर है ड्यूबी मतलब कैसे, डुबा कर मारना है। कैसे भाई? डुबा कर मारना है, ठीक है, डुबा कर। किल कैसे करना है भाई? डुबा कर मारना है। तो शिक्षा शास्त्री के शिष्य शिष्य थे किसके? जॉन ड्यूबी के शिष्य थे किलपैट्रिक, ठीक है, याद रहेगा ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, किलपैट्रिक की योजना पद्धति का प्रयोग किया जाता है, किसमें किया जाता है आपको बताना है। कलात्मक क्षेत्र, सैद्धांतिक क्षेत्र, व्यावहारिक क्षेत्र या फिर सामान्य शिक्षा में। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा?
बिल्कुल। तो बात करते हैं किलपैट्रिक का योजना पद्धति का प्रयोग किसमें किया जाता है? सामान्य शिक्षा के अंतर्गत किया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर द हो जाएगा। तो आराम से याद रहेगा कि किसी को किल करना क्या है, बिल्कुल साधारण प्रक्रिया है। सामान्य शिक्षा अगर है, मतलब अनपढ़ है तो वो आराम से कर सकता है ना, बिल्कुल से। सामान्य शिक्षा मतलब उतनी लेवल की शिक्षा नहीं है, सामान्य शिक्षा है, ठीक है, तो वो किल कर सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां देखा है किलपैट्रिक, जिसे याद करने की ट्रिक है, ये नहीं करना कि किल किल को किल पैट्रिक को मैंने क्या बना दिया, ठीक है, किल क्यों बना दिया, मारना क्यों बना दिया, कोई बात बस याद करने की ट्रिक है ये, ठीक है। बात करते हैं किलपैट्रिक ने किस पद्धति का प्रतिपादन किया। जो किलपैट्रिक थे उन्होंने किस पद्धति का प्रारंभ किया था भाई? योजना बनाई थी मारने की, बिल्कुल सही। तो क्या योजना पद्धति का प्रारंभ किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए मॉन्टेसरी पद्धति का आविष्कारक किसने किया है? मॉन्टेसरी, मॉन्टेसरी पद्धति, बिल्कुल सही, मॉन्टेसरी पद्धति का आविष्कार डॉक्टर मॉन्टेसरी ने ही किया है, है ना, ये भी हमने देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मॉन्टेसरी पद्धति में थ्री एस आर का अर्थ क्या है? हमने देखा था लिखना, पढ़ना, और इससे क्या हो जाएगा? गणित हो जाएगा, ये भी हमने देख लिया, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, देखिए कि किलपैट्रिक किस दार्शनिक के शिष्य थे? किलपैट्रिक किसके थे भाई? किल करना है, कैसे कर कर? डुबा कर, तो यहां पर हो जाएगा ड्यूबी के शिष्य थे, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, किडर जो देखा है किडर गार्टन पद्धति किस शिक्षा शास्त्री की देन है? तो किडर गार्टन पद्धति हो जाती है वो किसकी है? हमने देखा था ना, बिल्कुल। तो गार्टन मतलब गार्डन, और यहां पर गार्डन में क्या होगा? बेल, फ्रोबेल, बिल्कुल सही। तो किडर गार्डन हो जाती है वो फ्रोबेल की हो जाती है, हमने देखा था ना, बिल्कुल। कॉलेज में क्या होगी? बेल होगी, और बेल से क्या बताएंगे? घंटी, और यहां पर देखो गार्टन, है ना, बिल्कुल सही, ये भी हमने देख लिया। आगे बढ़ते हैं, किडर गार्टन पद्धति के सर्वप्रथम सर्वाधिक महत्व किस पर दिया जाता है? तो किडर गार्डन पद्धति में सर्वाधिक महत्व किस पर दिया जाता है ये देखना है। किडर गार्डन पद्धति में सर्वाधिक महत्व खेल और मनोरंजन पर दिया जाता है, ये भी हमने देखा था, क्योंकि पूर्व प्राथमिक पूर्व प्राथमिक शिक्षा से रिलेटेड यह हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, कौन सी शिक्षा पद्धति पूर्णतया मनोविज्ञान पर आधारित है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सी शिक्षण पद्धति पूर्णतः मनोविज्ञान पर आधारित है, तो वो कौन सी हो जाएगी भाई? योजना पद्धति हो जाएगी। योजना बनाना है, माइंड पर फोकस पड़ेगा, मनोविज्ञान पर आधारित है, ठीक है, बिल्कुल सही। तो इस प्रकार से ये भी याद हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट को देखिएगा, यहाँ तक है मॉन्टेसरी पद्धति में कितने वर्ष के बालक शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं? तो हमने देखा था कहां से, तीन से छह वर्ष की आयु के बच्चे शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, शिक्षा ग्रहण वाला पूछेगा आपसे एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखिएगा, यूनिट नंबर सिक्स, यूनिट नंबर सिक्स देखने वाले हैं। तो बढ़ते हैं फटाफट क्वेश्चनों की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है, भारत में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा के लिए प्रथम बार प्रयास किसने किया था? तो आपको बताना है प्रथम बार प्रयास किसने किया था। यहां देखिएगा Simon commission, Lord Dalhousie, Gopal Krishna Gokhale या फिर गांधी जी ने किया था। भाई किसने किया था? फटाफट आंसर देना है। भारत में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा के लिए प्रथम बार प्रयास किसने किया था? कौन हो जाते हैं भाई?
ये हो जाएंगे गोपाला कृष्ण गोखले जी। कौन हो जाएंगे भाई? गोपाला कृष्ण गोखले जी हो जाएंगे। प्राथमिक, भारत में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा, भाई अनिवार्य है प्राथमिक शिक्षा के कह रहा है के लिए प्रथम बार प्रयास किसने किया था? भाई बच्चे ही करेंगे, है ना, शिक्षा कौन लेगा अनिवार्य? भाई बच्चे ही लेंगे। तो गोपाल कृष्ण और गोखले, छोटे छोटे बच्चे हैं, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले, छोटे छोटे बच्चे, नाम आ रहा ना। कृष्ण कैसे थे? छोटे थे। गोपाल छोटों से कहते हैं ना, छोटे छोटे होते हैं गोपाल गोखले, तो याद रहेगा, इस प्रकार से याद हम कर लेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, भारत में प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत कक्षाएं होती हैं, कितनी कक्षाएं होती हैं प्राथमिक शिक्षा, सॉरी माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत? भारत में माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत कितनी कक्षाएं होती हैं, यहां आपको बताना है। कितनी होती है भाई माध्यमिक शिक्षा? अभी हमने देखा है कितने, 9 से 12 या फिर सॉरी 8 से 10, 9 से 12 या फिर 10 से 12 या फिर 9 से 11। तो राइट आंसर अपना कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल सही आ चुका है भाई, जो माध्यमिक शिक्षा होगी वो क्या होगी? 9 से 12 होती है। क्या होती है? 9 से 12 होती है माध्यमिक शिक्षा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां रखा है गोखले बिल संबंधित है। गोखले बिल जो होता है वो किससे संबंधित है? पूर्व प्राथमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा। तो इसका राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो जो गोखले बिल हो जाता है, अभी हमने देखा था ना, अभी हमने देखा था, यहां पर देखिएगा प्राथमिक शिक्षा, अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा की बात हो रही थी, कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। और यहां पर भी कह रहा है गोखले बिल जो है वो किससे है? तो भाई प्राथमिक शिक्षा से हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, याद रखें operation black, operation black board जो है संबंधित है, इंपॉर्टेंट है भी। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड संबंधित किससे है? प्राथमिक शिक्षा से, माध्यमिक शिक्षा से, उच्च शिक्षा से या फिर शिक्षक प्रशिक्षण शिक्षा से। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? देखिएगा जो ब्लैक बोर्ड जो है वो किससे है? प्राथमिक शिक्षा से संबंधित हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है माध्यमिक शिक्षा का संबंध मुख्यतः किससे है? जो माध्यमिक शिक्षा का संबंध है वह किससे है? राधा कृष्ण आयोग से, गोखले आयोग से, मुदालियर आयोग से या फिर सार्जेंट रिपोर्ट से। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? देखिएगा यहां रखा है माध्यमिक शिक्षा का संबंध, मतलब 9 से 12 का संबंध जो है वो किससे है? ये मुदालियर, कौन सा है? मुदालियर, सॉरी मुदालियर आयोग से हो जाता है। कौन सा? मुदालियर आयोग से हो जाता है। कैसे याद करेंगे? यहां पर भी एम मतलब मां देखने को मिलेगा और यहां पर भी फर्स्ट में मां ही देखने को मिलेगा, याद हो जाएगा, ठीक है। माध्यमिक शिक्षा का संबंध किस मुख्य किस संबंध मुख्यतः किससे है? तो वो जाता है क्या? मां से, मां देख लो, हो जाएगा मुदालियर आयोग से। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है माध्यमिक शिक्षा हमारी शिक्षा प्रणाली का सबसे कमजोर कड़ी है, इस आयोग का कथन है। किस आयोग का कथन है आपको बताना है। माध्यमिक शिक्षा हमारी शिक्षा प्रणाली की सबसे कमजोर कड़ी है, किस आयोग का कथन है? राधा कृष्ण आयोग, मुदालियर आयोग, सैंडलर आयोग या फिर कोठारी आयोग। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? देखो माध्यमिक शिक्षा की ही बात कर रहा है तो मां ढूंढेगा कहां पर है? यहां पर है भाई, है ना। कमजोर कड़ी किसने कहा? मुदालियर आयोग ने ही कहा है, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, माध्यमिक शिक्षा आयोग की नियुक्ति कब हुई थी? माध्यमिक शिक्षा आयोग की नियुक्ति कब हुई थी आपको बताना है। पहला दे रखा है उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छियासी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल देखो तो ये हो जाएगा अपना उन्नीस सौ बावन में की थी, ठीक है, उन्नीस सौ बावन में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मुदालियर कमीशन का क्षेत्र है। मुदालियर कमीशन का क्षेत्र कौन सा है? उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा या फिर महिला शिक्षा, तकनीक शिक्षा। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? हमने देखा है मुदालियर कमीशन आयोग जो है वो किससे है? माध्यमिक शिक्षा से है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। Next question, operation black board योजना शुरू की गई थी, प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है, और ये कब शुरू की गई थी आपसे पूछ रखा है। बिल्कुल ये कब शुरू हुई थी ये आपसे पूछ रखा है। ब्लैक बोर्ड योजना पहला दे रखा है उन्नीस सौ छियासी से उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ अठासी। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही। तो कह रहा है ब्लैक बोर्ड योजना कब शुरू हुई थी? तो भाई उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ अट्ठासी में स्टार्ट हुई थी। कैसे याद करेंगे? यहाँ देखो बा मिल रहा है ऐसा, यहाँ पर भी बा ऐड कर लो, डबल है तो डबल बा लिख लो बस, ठीक है, अठासी याद हो जाएगा, अठासी याद हो जाएगा। डबल बार बा है तो डबल देखो यहाँ लिखा है, ठीक है, अठासी अठासी। और यहाँ पर ऐड ऐसे करना है, यहाँ पर ऐसा है बीच में फटा हुआ है तो बा बन जाएगा, यहाँ फटा हुआ है तो बा बन जाएगा ना, दोनों आठ आठ बन गए ना, बिल्कुल इस प्रकार से ट्रिक बन जाती है हमारी और याद हमें हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है? बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि राष्ट्रीय शिक्षक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी की स्थापना की गई थी। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी आपको बताना है। उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ पचासी। तो भाई राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ में स्थापना इसकी हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ में स्थापना हुई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, दे रखा है तुम्हारा माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्या है। माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्या क्या है? अनुशासनहीनता, या दे रखा है मार्गदर्शन और परामर्श के अवसर का अभाव, और परंपरागत शिक्षण विधि, या फिर उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो यहां पर जो हो जाएगा वो हो जाएगा उपयुक्त सभी। माध्यमिक शिक्षा का प्रमुख प्रमुख समस्या क्या है? उपयुक्त सभी हो जाती हैं, अनुशासनहीनता भी हो जाएगी, मार्गदर्शन परामर्शन परामर्श के अवसर का अभाव भी हो जाएगा और परामर्श शिक्षण विधि भी हो जाएगी। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा जिला स्तर पर माध्यमिक शिक्षा का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? जिला स्तर पर माध्यमिक शिक्षा का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है आपको बताना है। जिला विद्यालय निरीक्षक होता है। कौन? जिला विद्यालय निरीक्षक होता है, ध्यान रखना। जिला स्तर पर माध्यमिक शिक्षा का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? तो जिला से जिला से हो जाएगा, और कौन हो जाएगा? विद्यालय निरीक्षक होता है। आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है राज्य में शिक्षा सचिवालय का अध्यक्ष कौन होता है? अब राज्य की बात हो रही, राज्य में शिक्षा सचिवालय का अध्यक्ष कौन होता है? तो शिक्षा सचिव होता है। कौन? शिक्षा सचिव होता है राज्य के अंतर्गत, और जिले के अंतर्गत निरीक्षक होता है, राज्य के अंतर्गत सचिव होता है। आगे देखिएगा, यहां दे रखा है मुदालियर आयोग। मुदालियर आयोग जो था उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ तिरपन किससे संबंधित है? तो किससे था? मां से हमने देखा था, माध्यमिक शिक्षा से संबंधित है। आगे देखते हैं, शिक्षा परिषद की स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई थी? जो शिक्षा परिषद है उसकी स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई थी? तो शिक्षा परिषद की स्थापना किसके? कोठारी शिक्षा आयोग। कौन सा है? कोठारी शिक्षा आयोग उन्नीस सौ छियासी की सिफारिश पर की गई थी, सॉरी उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ चौंसठ की सिफारिश पर की गई थी। तो याद रखना है कि शिक्षा परिषद की स्थापना किस आयोग के द्वारा की गई थी? तो कोठारी आयोग के द्वारा की गई थी। और कोठारी आयोग कब कब आया था? तो ये आया था उन्नीस सौ चौंसठ में। Very very important, very very important. Next question की बात करते हैं, केंद्रीय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय केवीएस संगठन कब स्थापित हुआ? जो केंद्रीय विद्यालय था केवीएस संगठन, वह कब स्थापित हुआ था आपको बताना है। उन्नीस सौ तिरसठ उन्नीस सौ चौंसठ में ये बना था। कब? उन्नीस सौ तिरसठ उन्नीस सौ चौंसठ में ये बना था। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है उत्तर प्रदेश का शिक्षा मंत्रालय कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश का जो शिक्षा मंत्रालय हो जाता है वो कहाँ है भाई? लखनऊ में हो जाता है। कहाँ पर? लखनऊ में हो जाता है, राजधानी है। आगे बढ़ते हैं, नवोदय नवोदय विद्यालय कब? उन्नीस सौ छियासी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, very very important question. Navodaya Vidyalaya उन्नीस सौ छियासी में किस स्थान स्तर पर स्थापित किए गए? ठीक है, तो यहां पर बताना है किस स्थान स्तर पर स्थापित किए गए, तो वो हो जाता है नज कौन सा ये सॉरी जनपदीय स्तर पर ग्रामीण अंचल में। कब? जनपदीय स्तर पर, जनपदीय स्तर पर ग्रामीण अंचल में ये स्थापित किए गए थे, ठीक है, ग्रामीण बच्चों के लिए पढ़ाने के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं शिक्षा नीति 2020 में माध्यमिक, यहां देखिएगा शिक्षा नीति 2020 में माध्यमिक में शिक्षा का ढांचा बताइए। भाई शिक्षा नीति को आपको बहुत ही अच्छी प्रकार से पढ़ना है, वहां से दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, दो से तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो हंड्रेड परसेंट मिलने वाला, अभी दो से तीन क्वेश्चन मिलेंगे। शिक्षा नीति पढ़ लीजिएगा बहुत ही अच्छी प्रकार से। यहां देखा है शिक्षा नीति 2020 के माध्यमिक माध्यमिक में शिक्षा का ढांचा बताइए कौन सा था? तो 2020 की जो नीति आई है उसमें ढांचा क्या था? 10 3 3 4 में माध्यमिक शिक्षा की जो है अवधि है वो कितनी है? 4 वर्ष। देखो 4 वर्ष तक क्या रहेगा? छोटे में रहेगा। उसके बाद 9 से 12 और आयु 14 से 18, इस प्रकार से ये हो जाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो 9 से 12 उम्र होनी चाहिए, 14 से 18, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इसको ध्यान से पढ़ लेना, याद कर लेना, और भी इसका शिक्षा नीति पूरी की पूरी एक बार देख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। बात करते हैं यूनिट अपनी हो जाएगी 7, क्या हो जाएगी? यूनिट 7 हो जाएगी। यहाँ देखा है देश में सर्वप्रथम, देश में सर्वप्रथम किस किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई? तो देश में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी बताना है। इलाहाबाद, आगरा, बनारस या फिर मुंबई। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो देश में सर्वप्रथम किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी भाई? वो हुई थी कौन से? मुंबई में। कहाँ हुई थी? मुंबई में स्थापना हुई थी, ठीक है। अगर पूरे विश्व की बात करता है तो हो जाता है नालंदा विश्वविद्यालय, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल कब किया गया था ये आपको बताना है। तो कौन सा हो जाएगा राइट? बिल्कुल बताइएगा। ये हो जाता है उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? बयालीसवां संविधान संशोधन था, बयालीसवां संविधान संशोधन था, वो कौन सा जाएगा? संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, ठीक है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया था। और समवर्ती सूची में विषय कितने हैं ये भी याद कर लीजिएगा भाई, सैंतालीस विषय होते हैं। कितने? सैंतालीस विषय होते हैं, ठीक है। सभी को बहुत इंपॉर्टेंट है, सैंतालीस ही सैंतालीस याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आपके लिए नहीं, ठीक है, जो कंपटीशन करते हैं उनकी बात कर रहा हूं। नेक्स्ट देखा है, नेक्स्ट यूजीसी संक्षिप्त शब्द का रूप बताएं। यूजीसी संक्षिप्त शब्द का रूप क्या, पूरा नाम क्या है आपको बताना है, ठीक है। पूरा नाम क्या है यूजीसी का? उत्तर प्रदेश सरकारी आयोग, विश्वविद्यालय सरकारी आयोग, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? देखो यहां पर हो जाएगा यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ठीक हो जाएगा, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ सैंतालीस। तो इसका भी राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है किस सन में संसद के अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की वैधानिक संस्था घोषित किया गया था? तो कब किया गया था आपको बताना है। उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ छप्पन, इनमें से कोई नहीं। तो ये क्या देखा है किस सन में संसद के अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को वैधानिक संस्था घोषित किया गया था? तो वह कौन सा हो जाएगा आपको बताना है।
बिल्कुल, तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सा 1956 बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, केंद्र में शिक्षा किस मंत्रालय के अधीन है? केंद्र में शिक्षा किस मंत्रालय के अधीन होती है आपको बताना है। वित्त मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय, मानव संसाधन मंत्रालय या फिर किसी मंत्रालय के अधीन नहीं होती है। तो कौन सा जाएगा? मानव संसाधन मंत्रालय के अधीन केंद्र में शिक्षा होती है। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश में शिक्षा निदेशालय कहां पर है? उत्तर प्रदेश में शिक्षा निदेशालय कहां पर है आपको बताना है। लखनऊ, इलाहाबाद, कानपुर या फिर वाराणसी। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में शिक्षा निदेशालय कहां हो जाएगा भाई? लखनऊ में हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राज्य सरकार के शिक्षा संबंधी कार्य हैं। राज्य सरकार के शिक्षा संबंधी कार्य कौन से हैं आपको बताना है। वित्तीय या फिर परिनिरीक्षण व निरीक्षण, शिक्षकों की नियुक्ति व पाठ्यक्रम निर्धारण, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी होते हैं। राज्य सरकार के शिक्षा संबंधी कार्य क्या होते हैं? वित्तीय भी होते हैं, पैसा प्रदान कराते हैं शिक्षकों के लिए और छात्रों के लिए, और हो जाता है परिनिरीक्षण व निरीक्षण भी करते हैं, और शिक्षकों की नियुक्ति व पाठ्यक्रम निर्धारण भी इन्हीं पर होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है लिखित भारतीय प्रविधिक लिखित भारतीय प्रविधिक शिक्षा परिषद AICTE की स्थापना हुई थी, कब हुई थी आपको बताना है। उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ बयालीस में या फिर 1945 में। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो लिखित भारतीय प्राविधिक शिक्षा परिषद आई AICTE की स्थापना कब हुई थी भाई? उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राज्य में विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होता है? रुकिएगा, मुझे कुछ इसमें गड़बड़ लग रहा है, रुकिएगा थोड़ा सा, ठीक है, मुझे इसमें गड़बड़ लग रहा है कुछ। यहां रखा है लिखित भारतीय प्राविधिक शिक्षा परिषद की स्थापना हुई थी, ये थोड़ा सा मुझे गड़बड़ लग रहा है, ठीक है, एक बार देख लूं मैं, इससे गड़बड़ लग रहा है बिल्कुल। यहां पर भी 45 होगा, क्या होगा? 1945 होगा, राइट, ठीक है, ऑप्शन नंबर दा होगा। अखिल की बात कर रहा है 1945, बिल्कुल वही तो मैं कह रहा हूं, ये आ, कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे, ठीक है, चार पांच बिल्कुल राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्योंकि जब हंसते हैं ना, मैंने इस प्रकार से याद किया था इसे कि जब हंसते हैं तो कितने दांत दिखते हैं भाई? चार दांत दिखते हैं आगे के, है ना, आगे के कितने? चार दांत दिखते हैं, तो चार दांत चार पांच इस प्रकार से मैंने याद किया था, चार पांच, है ना, चार पांच दांत दिखते हैं, चार तो दिखते ही हैं, तो मैंने चार पांच कर दिया था, इस प्रकार से मैंने याद किया था, तभी तो मैं कह रहा हूँ कंफ्यूज हो रहा है इसमें मेरी ट्रिक कौन सी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राज्य में विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होता है? राज्य में विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होता है आपको बताना है। पहला दे रखा है मुख्यमंत्री, राज्य का गवर्नर और कुलपति, इनमें से कोई नहीं। तो होता है भाई राज्यपाल होता है, राज्य का गवर्नर होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है शिक्षा परिषद की स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई? तो शिक्षा परिषद की स्थापना जो हुई थी हमने देखा था ना, किसकी? कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौसठ के आधार पर की गई थी, सिफारिश पर की गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, याद कर लेना इसे। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय विद्यालय केबीसी क्या है? केंद्रीय विद्यालय केबीएस संगठन कब स्थापित हुआ? तो स्थापित कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरसठ चौसठ में स्थापित हुआ था केंद्रीय विद्यालय। आगे बढ़ते हैं, यहाँ रखा है तुम्हारा, थोड़ा साइड करते हैं इसे। यहाँ देखिएगा, यहाँ देखा है किस शिक्षा नीति ने सिफारिश की कि राज्य राज्य सरकारें राज्य शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना करें। तो किस शिक्षा किस शिक्षा नीति ने सिफारिश की कि राज्य सरकारें राज्य शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना करें? तो ये की थी उन्नीस सौ छियासी में। किसमें? उन्नीस सौ छियासी की नई राष्ट्रीय शिक्षा की सिफारिश पर उन्नीस सौ छियासी में थी, इससे पहले, ठीक है। तो उन्नीस सौ छियासी में नई शिक्षा नीति आई थी, उसके आधार पर की गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है तुम्हारा शिक्षा के किस स्तर पर विभिन्न विषयों की शिक्षा के किस शिक्षा के किस स्तर पर विभिन्न विषयों की शिक्षा विशिष्ट रूप में दी जाती है? तो आपको बताना है कौन सा राइट होगा कि शिक्षा के किस स्तर पर विभिन्न विषयों की शिक्षा विशिष्ट रूप से दी जाती है, तो भी आती है माध्यमिक शिक्षा स्तर पर। कितने से? नौ से बारह तक, नौ से बारह तक दी जाती है विभिन्न विषयों की शिक्षा विशिष्ट रूप से दी जाती है, ठीक है। नौ से बारह मतलब माध्यमिक शिक्षा स्तर पर। नेक्स्ट बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश का शिक्षा मंत्रालय कहाँ है? तो भी लखनऊ में है, देख लिया हमने। यहाँ दे रखा है दस दो तीन शिक्षा ढांचा कब लागू हुआ? तो दस दो तीन, दस दो तीन हुआ था, वो कब हुआ था? वो हुआ था अपने उन्नीस सौ छियासी में। कौन से? उन्नीस सौ छियासी में। और अब कौन सा हुआ है देखिएगा, देखा था ना हमने, एक बार फिर देख ले जो कि याद हो जाए। दस तीन तीन चार, कौन सा? दस तीन तीन चार, इसको याद कीजिएगा। यहां पर है दस दो, दस दो तीन, और जो दो हज़ार बीस में अपना लागू हुआ है वो कौन सा हुआ है? दस तीन तीन चार, ठीक है, दस तीन तीन चार ढांचा हो गया है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, नवोदय विद्यालय उन्नीस सौ छियासी में किस स्थान स्थान पर स्थापित किए गए थे? तो हमने देखा था जनपदीय स्तर पर ग्रामीण अंचल में ये स्थापित किए गए थे। अब इसकी स्थापना कब हुई थी ये ध्यान रखना, उन्नीस सौ छियासी में हुई थी, बहुत पूछा था एग्जाम में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है रेहुलखंड विश्वविद्यालय व अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय किस प्रकार के विश्वविद्यालय हैं? जो रेहुलखंड विश्वविद्यालय है और अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है वह किस प्रकार के विश्वविद्यालय हैं? अगर रेहुलखंड की बात करते हैं, रेहुलखंड विश्वविद्यालय कैसा है? ये संबद्ध विश्वविद्यालय है। कैसा है? संबद्ध, इसमें सभी शिक्षा दी जाती हैं। और जो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है उसमें एकात्मक शिक्षण विश्वविद्यालय, इसमें सिर्फ उर्दू वगैरह की ही शिक्षा दी जाती है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, यहां दे रखा है यूनिट, यूनिट मिलेगा अपने लिए एट, ठीक है। तो यहां पर क्वेश्चन नंबर वन करते हैं, शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया। अब बताना है शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल कब किया गया था, यहां पर आंसर दीजिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? ये किया गया था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। हमने बताया था ना, ये भी हमने रिपीटेड क्वेश्चन हो जाता है। बात करते हैं राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद का कार्य है, क्या कार्य है? शिक्षा को वित्तीय सलाह, वित्तीय सहायता देना, उच्च शिक्षा का पाठ्यक्रम तैयार करना, शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण सेवाओं की उन्नति करना। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन हो जाएगा डी। डी होगा क्या? राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद का, सॉरी ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये गलत दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, ये नहीं होगा। इसका जो आंसर होगा वो होगा हम्म, ये होगा, ठीक है, ये वाला रहने वाला राइट। शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण सेवाओं की उन्नति करना है, सिर्फ सिर्फ क्या करना है? सिर्फ उन्नति करना है, सिर्फ उन्नति करना। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद का कार्य क्या है? जो प्रशिक्षण वगैरह देते हैं उनका कार्य सिर्फ क्या होगा, और अनुसंधानों का कार्य होगा कि शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण सेवाओं की उन्नति करना, बस इतना काम है उसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है एनसीईआरटी का मुख्यालय कहाँ है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एनसीईआरटी का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई या फिर हैदराबाद। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है भाई। इसका जो मुख्यालय हो जाएगा वो कहाँ हो जाएगा? नई दिल्ली में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एनसी एनसीटीई का प्रधान कार्यालय कहाँ है? एनसीटीई का प्रधान कार्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली, बंगलौर, भोपाल या फिर भुवनेश्वर। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? एनसीटीसी का प्रधान कार्यालय कहां पर हो जाता है? तो ये कहां हो जाएगा भाई? नई दिल्ली में हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां देखा है इलाहाबाद विश्वविद्यालय है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय कैसा विद्यालय है? केंद्रीय विश्वविद्यालय है, राज्य विश्वविद्यालय है, या फिर स्वायत्त विश्वविद्यालय है, या फिर स्वयं पोषित विश्वविद्यालय है? तो राइट आंसर अपना क्या होगा भाई? सबको पता ही है कैसा है, केंद्रीय विश्वविद्यालय हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अखिल भारतीय माध्यमिक शिक्षा परिषद सीबीएसई का पुनर्गठन किया गया था। तो सीबीएसई का पुनर्गठन कब किया गया था आपको बताना है। उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ बावन। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? बहुत इंपॉर्टेंट है। सीबीएसई हमने क्या देखा था? एनसीईआरटी है ना, एनसीईआरटी देखा था, बिल्कुल। अभी क्या देखेंगे? सीबीएसई। सीबीएसई में क्या मिलेगा? आप बात देख लीजिए, क्या बी, बी मतलब क्या है? बीस प्रकार से लिख सकते हैं ना, आठ, तो आठ देखने को मिलेगा लास्ट में, बस याद कर लेना। उन्नीस सौ अट्ठावन में, कब? उन्नीस सौ अट्ठावन में सीबीएसई का पुनर्गठन किया गया था। इस प्रकार से याद भी हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, राज्य स्तर पर शिक्षा का सर्वोच्च अधिकारी होता है। राज्य स्तर पर शिक्षा का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? मुख्यमंत्री या फिर शिक्षा मंत्री शिक्षा निदेशक, शिक्षा सचिव। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? क्वेश्चन रिपीटेड, क्वेश्चन रिपीटेड। देखा है राज्य स्तर पर शिक्षा का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है भाई? शिक्षा मंत्री हो जाएगा। कौन? शिक्षा मंत्री हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, याद रखा है भारत में आधुनिक शिक्षा के जनक हैं। भारत में आधुनिक शिक्षा के जनक कौन हो जाते हैं ये आपको बताना है, हमने ये क्वेश्चन देख रखा है। बिल्कुल, तो कौन हो जाएंगे? चार्ल्स ग्राउंड हो जाएंगे। ग्राउंड मतलब ग्राउंड, ग्राउंड कहाँ मिलता है भाई? स्कूल में, कॉलेजों में, आधुनिक शिक्षा में, ठीक है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय शिक्षण, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद, केंद्रीय बोर्ड, राष्ट्रीय शिक्षा परिषद, राष्ट्रीय शिक्षा नीति। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल, तो वो हो जाएगा राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा बोर्ड, शिक्षा परिषद, सॉरी, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद हो जाएगा, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखा है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, देखा है यूजीसी की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? माध्यमिक शिक्षा आयोग, शिक्षा आयोग, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी या फिर विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो भी वह की गई थी किस पर? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, बिल्कुल, तो ये की गई थी भाई विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग पर। किसके? विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की सिफारिश पर की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना कब हुई? तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी भाई? उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी। आगे बढ़ते हैं, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का प्रमुख कार्य क्या है? तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का प्रमुख कार्य क्या है? उच्च शिक्षा के लिए अनुदान देना। क्या है भाई? उच्च शिक्षा के लिए अनुदान की बात कर रहे हैं तो अनुदान देना हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई और किसने की थी? Very important question. Indira Gandhi राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कब और किसने की थी? तो ये की थी कब? ये हुई थी सितंबर की सितंबर उन्नीस सौ बयासी, बस उन्नीस सौ बयासी याद कर लीजिएगा बस। उन्नीस सौ बयासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी के द्वारा की गई थी। ध्यान रखना, राजीव गांधी के द्वारा की गई थी इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में। आगे बढ़ते हैं, एनसीईआरटी के क्षेत्रीय महाविद्यालय कहाँ कहाँ हैं? तो एनसीईआरटी के क्षेत्रीय महाविद्यालय कहाँ कहाँ हैं? एक अजमेर में है, एक भोपाल में है, भुवनेश्वर में है, मैसूर में है और शिलोंग में हो जाते हैं। तो यहाँ पर एनसीईआरटी के महाविद्यालय हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखा है केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद का पुनर्गठन कब किया गया? तो केंद्रीय शिक्षा सलाहकार परिषद का जो गठन किया गया था पुनर्गठन, वह कब किया गया था? तो ये उन्नीस सौ पैंतीस में किया गया था, केंद्रीय शिक्षा शिक्षा सलाहकार उन्नीस सौ तिरपन। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सॉरी उन्नीस सौ पैंतीस। यहां देखा है आ, एससी एससीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? एससीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? तो ये हो जाती है 1988 में। क्या? 1988 में इसकी स्थापना हुई थी, एससीईआरटी की स्थापना। नेक्स्ट बढ़ते हैं, एससीईआरटी का पूरा नाम क्या है? तो state council of education research and training हो जाता है, ठीक है। इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। नेक्स्ट बढ़ते हैं, एक बार और पढ़ लीजिएगा, SCERT state council of education research and training. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा आईजीएनओयू, आईजीएनओयू का पूरा नाम क्या है? तो इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय खुला विश्वविद्यालय, ठीक है, बिल्कुल इंदिरा गांधी राष्ट्रीय खुला, ओ से ओपन हो जाएगा, नेशनल हो जाएगा, ठीक है, और विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दे रखा है एनईपी, एनईपी 2020 के बाद एमएचआरडी का पूरा नाम अब हो गया है, क्या हो गया आपको बताना है। बिल्कुल एमएचआरडी का नाम बदल कर दिया गया है, आपको पता है क्या है, एमओई कर दिया है, शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। क्या? शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद कर लेना, ठीक है। तो बात करते हैं और भी टाइप आपके हो जाते हैं सत्य असत्य, इस प्रकार से भी आपके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है, इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो ये हमारा बन जाएगा पार्ट नंबर थर्ड होगा, ठीक है। अब क्या होगा, ये वाला पार्ट नंबर थर्ड होगा, बना बहुत ही लंबा हो जाएगा ये पार्ट, ठीक है। अब सत्य असत्य कब देखेंगे, अब ये देखेंगे पार्ट नंबर अपने थर्ड में, ठीक है। तो दो पार्ट हमने दे रखे हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स सभी के लिए जय हिंद, जय भारत।